दूद से पाई खिली खिली तवचा पाशक तत्वा से भरपूर दूद केवल सेहत ही नहीं बनाता बाल की चेहरे की सुन्दरता बढ़ाने में भी जबरदस्त काम करता है दूद का उप्योग कर कुछ घेरेलू टिप्स से आप कुछ ही मिन्टा में खूपसूरत चमकतार और मुलायम तवचा पा सकते हैं आए ये जानते हैं दूद से कैसे बढ़ाए चेहरे का निखार गुलाब की परखुंदियों को पीस कर आधा ग्लास कच्चे दूद में 30 मिनिट तक भिगएं फिल्स पेस्ट को धीरे धीरे पूरे चेहरे पर लगाएं थोड़ी देर बाद इसे हलके हाथ से मलें सूखने पर ठंदे पानी से धूल दें तवचा गुलाबी और नर्म हो जाएगी तवचा को साफ करने के लिए दूद एक बहतरी इंकलींजर है कच्चे दूद में कॉटन का एक टुकड़ा दुबोएं और इससे चेहरे को साफ करें उसके बाद साफ पानी से चेहरे को धोलें अगर आप हर रोज कच्चे दूद से अपना चेहरा साफ करेंगी तो आपकी तवचा खिल उठेगी ड्राई तवचा के लिए हर रोज दो चमच दूद की मलाई में एक चमच शहद मिलाकर अपनी तवचा पर लगाएं इससे तवचा की खुश्की खत्व होगी और आपकी तवचा ग्लो करने लगेगी दूद से भी आप डबल चिन की समस्या निजाद पा सकती हैं इसे टोन के रूप में लगाएं दूद से चिन की मसाज करें और चेहरे को गुनगुने पानी से साफ कर लें दूद और शेहद का फेस मास्क भी कारगर उपाए है इस फेस मास्क को दस मिनट तक चेहरे पर लगाने के बाद गुनगुने पानी से चेहरा दोलें इससे डबल चिन काम होगी इसी तरहें दो अंदे के सफेद वाले हिसे में एक चमच दूद थोड़ा सा पिपरमिंट यू असेंशल ओल एक चमच शेहदर एक चमच नीम्बू का रस डाल कर मिलाएं नियमित रूप से यह फेस मास्क लगाने से भी डबल चिन समस्या से चुटकारा मिलेगा दूद से पाई खिली खिली तवचा पाशक तत्वा से भरपूर दूद केवल सेहत ही नहीं बनाता बाल की चेहरे की सुंदरता बढ़ाने में भी जबरदस्त काम करता है दूद का उप्योग कर कुछ घेरेलू टिप्स से आप कुछ ही मिन्टा में खूपसूरत चमकतारा और मुलायम तवचा पा सकते हैं आए ये जानते हैं दूद से कैसे बढ़ाएं चेहरे का निखार गुलाब की परखुंदियों को पीस कर आधा ग्लास कच्चे दूद में 30 मिनिट तक भिगोएं फिल इस पेस्ट को धीरे धीरे पूरे चेहरे पर लगाएं थोड़ी देर बाद इसे हलके हाथ से मलें सूखने पर थंदे पानी से धूल दें तवचा गुलाबी और नर्म हो जाएगी तवचा को साफ करने के लिए दूद एक बहतरी इंकलींजर है कच्चे दूद में कॉटन का एक टुकड़ा दुबोएं और इससे चेहरे को साफ करें उसके बाद साफ पानी से चेहरे को धोलें अगर आप हर रोज कच्चे दूद से अपना चेहरा साफ करेंगी तो आपकी तवचा खिल उठेगी ड्राई तवचा के लिए हर रोज दो चमच दूद की मलाई में एक चमच शहद मिलाकर अपनी तवचा पर लगाएं इससे तवचा की खुश्की खत्व होगी और आपकी तवचा ग्लो करने लगेगी दूद से भी आप डबल चिन की समस्या निजाद पा सकती हैं इसे टोनर के रूप में लगाएं दूद से चिन की मसाज करें और चेहरे को गुंगुने पानी से साफ कर लें दूद और शेहद का फेस मास्क भी कारगर उपाए है इस फेस मास्क को दस मिनट तक चेहरे पर लगाने के बाद गुंगुने पानी से चेहरा दोलें इससे डबल चिन काम होगी इसी तरह दो अंदे के सफेद वाले हिसे में एक चमच दूद थोड़ा सा पिपरमिंट यू असेंशल ओल एक चमच शहद और एक चमच नीमबू का रस डाल कर मिलाएं नियमित रूप से यह फेस मास्क लगाने से भी डबल चिन समस्या से चुटकारा मिलेगा